गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। लकड़ी के अंदर आग छुपी रहती है, परंतु उसे आग से ही प्रकट किया जाता है। हमारे चिंतन में, चेतना में चिंतन छुपा हुआ है। हमारी चेतना में चिंतन छुपा हुआ है, भावना से ही उसको प्रकट किया जा सकता है। कल मैंने बताया था, समझाया था आत्मा की पुकार के बारे में। आदमी का स्वभाव है उसको सुनकर के अनसुनी करने का। निवेदन ये किया जा रहा है कि आत्मा की पुकार को अनसुनी ना करें, वरना पाप का बोझ ऊपर चढ़ता चला जाएगा। किसी समय पर नशे पत्ती को करना बुरा माना जाता था, परंतु आज का समय दौर बन चुका है उसका, उसको बुरा नहीं माना जाता है। और वो अब हमारे स्वभाव में भी उतर चुका है। मतलब क्या हुआ, किसी के घर गए, बीड़ी, सिगरेट, चाय, पानी, उसका नहीं पूछा। पहले हुक्का पानी कहते थे, अब बीड़ी सिगरेट कहने लग गए। यानी कि हमारी इज्जत का साधन बन चुका है नशा पत्ती, हमारी इज्जत का साधन बन चुका है, वो हमारे स्वभाव के साथ जुड़ चुका है। परंतु ये नहीं समझ रहे कि पाप वृत्तियों के जो प्रभाव है वो हमारी चेतना पर चढ़ते चले जा रहे हैं। आज आदमी का स्वभाव कुछ ऐसा हो चुका है कि आदमी कहता पैसे के बगैर काम नहीं चलेगा, परंतु मेरा कहना यह है कि रिश्ते के बगैर काम नहीं चलेगा।
जो आपका संबंध है उसके बगैर काम नहीं चलेगा। इसलिए अपने रिश्ते की इज्जत करें। जो आपका रिश्ता है उसकी आप इज्जत करें तो काम चलेगा। पैसे से साधन खरीदा जा सकता है, रिश्ता नहीं खरीदा जा सकता। इसलिए आज कल मैंने जो बोला था आर्थिक अत्याचार, आज उसे अत्याचार की श्रेणी में नहीं गिना जा रहा, पर आर्थिक अत्याचार ने स्थिति को यह पैदा कर दिया है कि आज कोई रिश्ता रिश्ता नहीं रह गया। फिर से बोलूंगा, मैंने शुरू में बोला था लकड़ी के अंदर आग छुपी है, पर उसे आग से ही प्रकट किया जा सकता है। व्यक्ति के अंदर परमात्मा छुपा है आत्मा के रूप में। एक बात कहूंगा, जितने भी पेड़ पौधे, यहां तक इंसान भी है, जैसे पेड़ पौधों पर हरियाली होती है प्राण तत्व के कारण, ऐसे इंसान के अंदर भी जवानी होती है उसी प्राण तत्व के कारण। ये प्राण तत्व जिसमें पैदा हो जाता है वही सक्रिय हो जाता है, क्रियाशील हो जाता है। अब ये कहना चाहूंगा, परमात्मा बहुत दूर है, मतलब हमारी पहुंच से परे है, पर है तो परमात्मा बहुत दूर है, हमारी पहुंच से परे है, पर है तो। अब कहां पर है परमात्मा? कहां पर है? चित्त के उस पार, चित्त के उस पार, यानी कि वो चित्त के, चेतना के पार है। वहां तक हमको पहुंचना है।
परंतु गुरु हमारे पास है, सामने है। यहां मैं फिर से एक बात कहूंगा, अपने मन की तन की बात जिससे कर सके उसी को गुरु कहते हैं। जिसके सानिध्य में हम बैठ सकें, जिसके चरणों में बैठ करके हम उपासना कर सकें, जिससे आचार विचार का आदान प्रदान हो सके, उसको गुरु कहते हैं। अपने मन की बात कह सकें उसको गुरु कहते हैं। अब मैं फिर से कहूंगा, गुरु वो शक्ति है जो चित्त के इस पार भी है और चित्त के उस पार भी है। चित्त के इस पार वो अपने शिष्य से जुड़ा है और चित्त के दूसरी पार वो परमात्मा से जुड़ा है। परमात्मा एक सेतु है, इस दूरी का, इस गैप को भरने का एक सेतु है जो बड़ा कठिन है पार करना, जो पार करना बड़ा कठिन है, परंतु सेतु के बन जाने के कारण वो पार करना बड़ा सहज हो जाता है। उसको पार करना बड़ा सहज हो जाता है। जो हमें परमात्मा से जोड़ता है, जो शिष्य के लिए परमात्मा शब्द को प्राणवान बनाता है, बात को ध्यान से समझ लेना, जो शिष्य के लिए शिष्य रूपी पौधे में जान डालता है, प्राणवान बनाता है, वही गुरु है। जो वास्तव में गुरु परमात्मा की एक झलक के रूप में प्रकट होता है। मतलब को क्लियर कर लें, जिसके रूप में परमात्मा झलकता हो वही गुरु है। अपने हाथ हमने प्रार्थना से उठाए हैं, उसके सामने जोड़े हैं और जोड़ करके यह कहता है जब शिष्य, मैंने भगवान हाथ उठा करके जोड़ दिए तेरे सामने, अब तेरी मर्जी, अब तेरी मर्जी, उसी को समर्पण कहते हैं।
उसी को समर्पण कहते हैं। ये हाथ उठने का मतलब जीवात्मा परमात्मा के सामने एकदम से समर्पित हो जाना। ये कोई एक साथ नहीं कर सकता, ड्रामा करता है। करने वाला करता तो है, परंतु ड्रामा करता है, समर्पण नहीं है। समर्पण नहीं है, ड्रामा है, सच्चाई नहीं है, असत्य है। आप गुप्त अनुष्ठान कर रहे हैं, अपनी कमजोरी, अपने असत्य को अपने अंदर से निकालें और अपने अंदर सुदृढ़ता लाएं। समर्पण से आएगी, क्योंकि परमात्मा का हमें कोई पता नहीं है, कोई पता नहीं है। बताने वाला हमें गुरु है, बताने वाला हमको गुरु है। जब गुरु का प्रवेश हमारे अंदर हो जाएगा, किसके रूप में? सत्य के रूप में, झलक झांकी के रूप में, प्राण तत्व के रूप में, सत्य के रूप में, तो हमारा जीवन जैसे पेड़ हरा भरा होता है, हमारे जीवन में भी बाहर आ जाएगी, हमारे जीवन में भी बाहर आ जाएगी। किसके कारण? उस परमात्म तत्व के कारण, परमात्म तत्व के कारण बाहर आ जाएगी। हम नहीं जानते परमात्मा कहां है, किस दिशा में है, वो कौन है, उसे कैसे पुकारें, उसका नाम क्या है, उससे क्या कहें और वो कौन सी भाषा को समझता है। याद रखना, इन सब बातों को हम नहीं जानते। अपनी मर्जी चलाते हैं, अपने आपे से जानते हैं, जो हम जानते हैं वही जानते हैं, गुरु को नहीं जानते, गुरु को नहीं जानते।
अगर गुरु को जानना है तो गुरु के निकट जाना होगा। अगर गुरु को जानना है तो गुरु के निकट जाना होगा। शरीर के निकट नहीं कहा है, गुरु के निकट कहा है, जाना होगा। और गुरु के निकट अगर हम जाना चाहते हैं तो वहां से हम जीवन की वर्णमाला को सीखते हैं। गुरु के निकट जाकर के हम जीवन की वर्णमाला को समझते हैं। वो कौन सी भाषा है जिसमें गुरु हमारी बात को समझता है? तो दोनों के बीच में उस वर्णमाला के द्वारा आदान प्रदान की प्रक्रिया शुरू होती है। यह परमात्मा के स्तर पर चलने की पहली सीढ़ी है, पहली सीढ़ी। जब आदान प्रदान होने लग जाए तो गुरु और शिष्य के बीच में यह पहली सीढ़ी है। बहुत पहले प्रवचन में मैंने आपको एक बात समझाई थी, जहां शिष्य को अपने में कमी नजर आने लग जाए, अपनी तुलना अपने गुरु के साथ करके, जहां अपने में कमी नजर आने लग जाए, याद रखना, फिर से कह रहा हूं, गुरु के निकट बैठने का मतलब ही है गुरु की वर्णमाला हमें समझ आने लग जाए। अगर वो हमें समझ आने लग गई तो कमियां जो हमारे अंदर हैं वो उसके ज्ञान के प्रकाश में हमें साकार होने लग जाएंगी। भाषा बोलने के लिए ज्ञान की आवश्यकता है, नहीं तो भाषा एक शोर है, शोर, उल्टा सीधा शोर है। कुछ भी बोलिए, बड़बड़ बड़बड़ कुछ भी बोलिए, चिड़िया चहचहाती है, कौवा काम काम करता है, मोर पीकू पीकू करता है, वो सब हो रहा है दुनिया में। अपनी अपनी हर योनि अपनी अपनी भाषा को बोल रही है, परंतु वो एकमात्र शोर है जिसमें आशय नहीं है, जिसमें उद्देश्य नहीं है, जिसमें भावना नहीं है, वो एक शोर है, भाषा नहीं। गुरु और शिष्य के बीच में जो आदान प्रदान होता है वो किसी भाषा का नहीं होता है। मूक भाषा में भी भावना का आदान प्रदान संप्रेषण होता है।
मैंने कहा पहली सीढ़ी, पहला पायदान, जब शिष्य अपनी तुलना अपने गुरु से करता है तो उस शिष्य का पहला पायदान है, क्योंकि गुरु हमारे पास जैसा है और जैसा नहीं है, कुछ कुछ हमारे जैसा है और कुछ कुछ हमारे जैसा नहीं है, कुछ कुछ जो हमारे जैसा है वो हमारे मेल उसके साथ खाता है, और जो हमारे जैसा नहीं है वहां पर हमारा मेल नहीं खाता। ये गंगा और यमुना का मिलन है, ये नाले का और गंगा का मिलन है। शिष्य जब अपनी कमियों को लेकर के गुरु में समा जाता है तो गुरु उसकी कमियों को मिटा करके अपने जैसा बना देता है। जैसे नाला गंगा में मिलकर के गंगा बन जाता है, वैसे ही शिष्य भी गुरु के साथ जुड़ करके गुरु के स्तर का हो जाता है, उसकी बरादरी का हो जाता है। यही जीवात्मा और परमात्मा का मिलन है। इसी को जीवात्मा और परमात्मा का मिलन कहते हैं। जहां तक वह हमारे जैसा है वहां तक तो हम कह सकते हैं कि हमें वो समझेगा, और जो हां वो हमारे जैसा नहीं है वहां उसकी कृपा हम पर नहीं आएगी, वहां उसकी कृपा हम पर नहीं आएगी। गुरु नकल को नहीं मानता है, समर्पण को मानता है। गुरु का चमत्कार है। गुरु जो कुछ भी करता है वो शिष्य के जीवन में चमत्कार करता है, चमकाने का काम करता है। चमत्कार से मतलब है चमकाने का काम करता है, जो अजूबा है उसको प्रकट करता है। यह प्रकट करना ही गुरु की महिमा है, इसको प्रकट करना ही गुरु की महिमा है।
गुरु मनुष्य जरूर है, मनुष्य के जैसा व्यवहार भी करता है, खाता पीता भी है और मल विसर्जन भी करता है, परंतु उसका एक दूसरा स्वरूप भी है जहां उसमें से परमात्मा की झलक झांकी नजर आती है। देखने वाले के ऊपर है वो अपने गुरु को किस रूप में देखता है, किस रूप में उसका प्रयोग करता है, वो तो प्रयोग करने वाले के ऊपर है। उसको भगवान की जगह बैठा करके भगवान के जैसा भी प्रयोग किया जा सकता है, परंतु उससे अपनी मनोकामनाएं भी पूर्ण की जा सकती हैं। जैसे हम हैं ऐसे ही हाथ पैर उसके भी हैं। शायद हमारे ज्यादा ताकतवर मोटे हट्टे कट्टे होंगे, गुरु के हाथ पैर शायद हमसे पतले होंगे। सब नाक नक्श हमारे जैसे उसके भी हैं। आवश्यकताएं, भोजन, भूख, प्यास, सर्दी, गर्मी, जन्म, मृत्यु, सभी कुछ हमारे जैसा है। जहां से हम गुजरे हैं वो हमसे पहले गुजर चुका है। जो राहें शायद हमने अपनाई हो वो बहुत पहले उनको छोड़ चुका है। जहां से हम कर गुजर रहे हैं उन्हीं अंधेरों में टटोल टटोल करके उसने हमारे लिए मार्ग बनाया है। हम भी वही टटोल रहे हैं। अगर गुरु का मार्गदर्शन ले लें तो हमें टटोलने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सहज बढ़ते चले जाएंगे। और एक बात और भी कहता हूं, जिस बच्चे को मां पैदा करती है उस बच्चे को मां ही समझ पाती है। जिस बच्चे को मां पैदा करती है उस बच्चे को मां ही समझ पाती है। ऐसे ही गुरु ही हमें समझ पाएगा, क्योंकि उसकी ही अतीत कथा है, हम उसी की आत्मकथा है, गुरु की ही हम आत्मकथा है।
जहां वो कल था वहां हम आज हैं। जहां वो कल था वहां आज हम आज हैं। जहां वो आज है कल हम उस जगह पहुंच जाएं। हम कहते तो हैं परमात्मा शब्द, परमात्मा शब्द मुंह से कह देना, कुछ भी कह देना, वो तो बहुत आसान है, परंतु उसमें समा जाना और उसके जैसा हो जाना ये बहुत आसान नहीं है। जहां ये होगा, जहां गुरु कल था वहां आज हम हैं, परंतु जहां हम दोनों मिलेंगे वही आत्मा और परमात्मा का मिलन होगा। वही आत्मा और परमात्मा का मिलन होगा, इसी स्तर पर होगा। मैं फिर से कह रहा हूं, गुरु शरीर नहीं है, एक सेतु है, एक सेतु है जो हमें जोड़ता है। हम जुड़े हैं अपने सुख के साथ, हम जुड़े हैं धन दौलत के साथ, हम जुड़े हैं अपने स्वार्थों के साथ, हम जुड़े हैं अपने अहंकार के साथ। ये आवरण है हमारे ऊपर, पर जब हम गुरु के साथ जुड़ेंगे तो ये आवरण गलेंगे, इनमें से हम बाहर निकलेंगे तो गुरु के साथ जुड़ेंगे। जहां तक वह हमारे जैसा है वहां तक हम कह सकते हैं कि वो हमें समझेगा, और जहां तक वो हमारे जैसा नहीं है वो हमें समझ नहीं पाएगा। गुरु की कृपा वहीं आएगी जहां हमारे अंदर समानता होगी। गुरु की कृपा वहीं पर आएगी जहां हमारे अंदर समानता होगी। यही गुरु चमत्कार है, यही गुरु की महिमा है। मैंने अभी कहा गुरु हमारे लिए सड़क बनाता है, रास्ता बनाता है। मां बाप ने जन्म देने से पहले बच्चे के लिए इंतजाम करके रखा होता है। जन्म लेने के बाद उसे सब सहज साधन, सब सुविधाएं मिलती चली जाती हैं और वो अपना विकास करता चला जाता है।
ऐसे ही गुरु भी अपने शिष्य के लिए उन रास्तों को खोल करके रख देता है जिन पर चल करके जीवात्मा शिष्य के रूप में अपना उद्धार कर लेती है। जब तक हम किसी मनुष्य में परमात्मा की झलक नहीं पाएंगे तब तक वो हमारे परमात्मा शब्द का कोई उसमें प्राण का संचार नहीं होगा, प्राण का संचार नहीं होगा। गुरु परमात्मा शब्द की से प्राण करने की अभिव्यक्ति है, यानी कि हमारी प्राण में वो अपने प्राणों का संचरण करता है। गुरु हमारे जैसा है, इसलिए हम जो कहेंगे उसे वो समझेगा। मैंने अभी कहा, जिस तरह से एक मां अपने बच्चे की भाषा को समझती है और कोई नहीं समझ सकता जो माता समझती है। मतलब जितना मां अपने बच्चे को समझती है, कोई मां दूसरी नहीं समझ सकती अपने बच्चे को उतना। उसे वो समझेगा और समझेगा कि चोरी का मन हो गया, हमारे मन में चोरी करने की आ गई, रास्ते पर चले जा रहे हैं, कीमती चीजें पड़ी हुई हैं। जिस रास्ते पर हम चले जा रहे हैं उस पर कीमती चीजें पड़ी हुई हैं उसके किनारे पर। अब बताइए देखने वाला क्या करेगा? देखने वाले के मन की गति क्या होगी? कीमती चीज पड़ी है, अरे ना चाह करके भी उसको उठाएगा। आप चाहे कितने बड़े वो हो, त्यागी हो, पर कीमती चीज अगर पड़ी है तो पड़ी देख करके उसको उठाएगा और उठा लेने का मन हो जाएगा। वो कहेगा ऐसा तो नहीं, परंतु कोई बात नहीं, वो उसको उठा के रख लेगा। चिंता न करो, कुछ घबराने की बात नहीं है, परमात्मा तो उस पार है, गुरु का एक सिरा उस पार है, उसे इस किनारे पड़ी हुई चीजों से कोई मतलब नहीं है, चाहे वो कितनी ही कीमती क्यों ना हो। वो तो अपने उद्देश्य से जुड़ा है, वो तो अपने उद्देश्य से जुड़ा है, वो भटकता नहीं है। अगर गुरु हमारे जैसा है तो हमारी जैसी भाषा को समझेगा, और हम गुरु के जैसे हैं तो गुरु की भाषा को समझेंगे।
संसार में रहकर के जीव मोह माया से लगाव करता है। मैं पूछता हूं, मेरा सवाल है, एक व्यक्ति नशा करता है, वो अपने रिश्ते से लगाव करेगा या नशे से लगाव करेगा? जो लगाव उसे नशे से होगा, मैं नहीं कह रहा कि वो अपने बच्चों से न, या अपने संबंधों से लगाव नहीं करता, करता है, परंतु उनसे कहीं ज्यादा लगाव वो अपनी आदत को करता है। मैं फिर से कह रहा हूं, जितना हम दोनों के अंदर समानता होगी, हम उतना एक दूसरे को समझेंगे। मैंने गुरु की बात कही, कितनी ही कीमती चीजें पड़ी हो सांसारिक, क्योंकि वो मोह माया से ग्रसित नहीं है, इसलिए वो उनको नहीं लेगा, उनकी तरफ दृष्टि भी उठा करके नहीं देखेगा। परंतु यहां भी मैं कह रहा हूं, गुरु यहां पर भी यह कहेगा, तुमको बेटा घबराने की जरूरत नहीं है, अभी मैं बैठा हुआ हूं, मैं इस पार भी हूं और उस पार भी हूं, तुम आ जाओ, तुम आ जाओ, मैं अपनी पीठ पर बैठा करके तुम्हें उस पार लेकर के जाऊंगा। हमारे जैसा है गुरु, हमारी जैसी भाषा, ठीक हमारे जैसा नहीं। निंदा करे और हमारे रोग में रस ले, कौतूहल करे और कुरेद कुरेद करके हमारे भीतर छुपे हुए रहस्यों को जानना चाहे। गुरु तो सिर्फ तटस्थ भाव से रहता है, शांत रहता है, तटस्थ भाव से रहता है और शांत रहता है। वो सुन लेता है, हम जो कहते हैं उसको सुनकर के केवल हमें आश्वासन देता है, केवल आश्वासन देता है। अपने अस्तित्व से, अपनी उपस्थिति से हमें आश्वस्त करता है और हमारे हाथ को अपने हाथ में लेता है या हमारे सिर पर अपना हाथ रखता है। माताजी ने एक संगीत भी गाया है, क्योंकि संगीत के साथ मेरा अंदर की रुचि वाला स्वभाव नहीं है, परंतु संगीत में उन्होंने कहा है, तुम जहाँ पर भी रहोगे हमारा हाथ तुम्हारे सर पर रहेगा, तुम सोओगे तुम्हारे सिराने हम बैठ करके तुम्हें दुलारेंगे, निहारेंगे। माता जी ने गाया हुआ अपने मुख से संगीत है। हम उनको अनुभव करें, हम उनको अनुभव करें। गुरु का स्वभाव ही होता है क्षमा। गुरु का स्वभाव ही ईश्वर की तरफ से, प्रकृति ही उस तरह की है कि वो क्षमा करता है। शिष्य चाहे कितनी ही गलती क्यों ना करे, पर गुरु उसका कोई बदला नहीं लेता। बदला लेने की प्रकृति गुरु की नहीं है। जो अनुभव कर लेता है वो उसको क्षमा कर देता है। अगर उसने क्षमा कर दिया तो परमात्मा निश्चित ही क्षमा कर देगा। जब गुरु क्षमा करने में समर्थ है तो परमात्मा की तो बात ही क्या है। गुरु मौका देता है, अवसर देता है। बुद्ध भगवान जब निर्वाण को प्राप्त हो गए तो उन्होंने निर्वाण के समय पर कहा, मेरा जो आने वाला अवतार होगा उसका नाम मैत्रेय होगा। मैत्रेय अर्थात मित्र, मित्र भाव होगा। गुरु सदा से निकटतम मित्र है, कल्याण का मित्र है। वो सबसे कुछ चाहता नहीं है, उसकी चाहत जा चुकी है, वो अचाहा है। हमारा कोई उपयोग करने का उद्देश्य, हमारा किसी भी तरह का उपयोग करने का जो उद्देश्य है वो उसका नहीं है। उसे कुछ उपयोग करने के लिए बचा नहीं है। जो पाना था पा लिया, जो पाना था पा लिया। वो अपने घर गया, वो जो देखना था देख लिया, जो होना था कर लिया, वह सब तरह से तृप्त हो चुका है। ऐसा कोई व्यक्ति मिल जाए तो अपना सौभाग्य समझना चाहिए।
लेकिन लोग बड़े उल्टे हैं, लोग गुरु से बचते हैं और उनको पाखंडियों को पकड़ लेते हैं जो गुरु नहीं है। क्योंकि जो गुरु नहीं है उनसे हमें कुछ खतरा है नहीं। जैसे वो वैसे हम, वे हमें मिटाएंगे नहीं, हम उन्हें सूली भी दे, दे नहीं देंगे। हम उन्हें सिंहासन पर बैठाते हैं, वे हमारी मृत्यु भी नहीं बनाएंगे। उनके पास से हम झूठी सांत्वनाएं लेकर के घर लौटेंगे। सत्य तो नहीं मिल, मिलेगा, सत्य तो अनमोल है। उसके लिए हमारी सूरत से मुक्ति भी पाना चाहेंगे। हम जैसे हैं ये बताना है, हम जैसे हो सकते हैं ये भी हमको दिखाना है, उस तरफ ले जाना है। हमारी निंदा भी हो जाए पर हमारा आत्मविश्वास ना डगमगाए। बड़ा नाजुक काम है, हमें इस पार से उस पार जाना है। वो हमें संभालेगा, वो हमें संभालेगा। संभालेगा से मतलब लोभी मोही कामी कोट कपटी, वो तो अपनी साधना इन्हीं में करता रहता है, उन्हीं में गिरता पड़ता रहता है, हमें क्या संभालेगा। पर जो वास्तव में गुरु होगा वो हमको गिरने नहीं देगा और हमें संभाल लेगा। हमें ऐसा ना लगे कोई जबरदस्ती संभाल रहा है। हमारी स्वतंत्रता भी बचानी है और हमारे सत्य की यात्रा को भी पूरा कराना है। ऐसा सदगुरु ही कर सकता है जो अपने गर्भ से प्राण की ऊर्जा को देकर के हमारा पोषण करता हो। अपने गर्भ से प्राण की ऊर्जा को देकर के हमारा पोषण करता हो, वही गुरु है। आध्यात्मिक यात्रा के लिए तैयार हो जाओ। सबसे निवेदन कर रहा हूं, अपनी आध्यात्मिक यात्रा के लिए तैयार हो जाओ।
ऐसे सदगुरु से जुड़ने का सौभाग्य आपको मिला है, जो जीवन में आंतरिक यात्रा को पूर्ण कर लेना ही श्रेष्ठ कर समझता है। ऐसे हमारे परम पूज्य गुरुदेव हैं। कितना अद्भुत, कितना अनमोल, कितना बहुमूल्य हमारा जीवन है। इसकी उपयोगिता और इसके महत्व को समझें। मैंने कल कहा था गुरु की महिमा को बताने के लिए, और आज ही मैंने उसको बता भी दिया है। मेरा आत्मिक निवेदन है और इसको समझाऊंगा अभी, इसको गहराई तक समझना, यही हमें गहराई में उतार देगा। समय हो चुका है, आज की बात को मैं यहीं विराम दे रहा हूं। कल की गंगा विहार का प्रोग्राम भी और गोष्ठी भी दोनों बहुत अच्छे रहे, अच्छे निष्कर्ष निकले, मैं उससे संतुष्ट भी हूं। परंतु मैंने कल कहा भी था, ये पहली और आखिरी नहीं है, निरंतर चलती रहेगी। हर आदमी कर्म करके वहां गोष्ठी में लेकर के आए, जो आपने किया है मेरे पास ये है, अपना अपना सब करके लाए, तब शक्ति बनेगी। आज की बात संपन्न। ओम शांति ही शांति ही शांति।